जय हिंद दोस्तों।
मेरा नाम है धीरज, आप सबका स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम लोग पूरे एक साल बाद अपने पीसी का साफ़ सफाई करने वाले हैं। सो एक साल से जमे हुए कचरे के कारण हमारा जो पीसी है वो बहुत ही बहुत ही स्लो काम कर रहा है। तो हम लोग देखते हैं कचरे को साफ़ करने के बाद हमारा पीसी फास्ट चल पाता है या नहीं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइस हम लोग कुछ Temporary फाइल्स को डिलीट कर लेते हैं। तो Temporary फाइल को डिलीट करने के लिए सबसे पहले हम लोग विंडोज़ प्लस आर बटन को दबाएंगे और गाइस उसके बाद हम लोग टेम्प टाइप करेंगे, टी ई एम पी, उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइस ये सारे फाइल्स को हम लोग डिलीट कर देंगे। तो डिलीट करने के लिए कंट्रोल ए दबाएंगे और उसके बाद इन सारे को डिलीट कर देंगे। और गाइस डिलीट करने के बाद फिर से हम लोग विन प्लस are दबाएंगे और इस बार टाइप करेंगे guys percent percent T E M P, उसके बाद फिर से परसेंट दबाएंगे गाइस। उसके बाद हम लोग ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइस फिर से हम लोग कंट्रोल ए दबाएंगे और इन सारे फाइल्स को डिलीट कर देंगे। और ये सारे फाइल गाइस बेकार के फाइल्स हैं जो कि ऐसे बहुत दिनों से जमे पड़े हुए, इन सारे को हम लोग डिलीट कर देंगे। और गाइस उसके बाद फिर से हम लोग विन प्लस are दबाएंगे और इस बार टाइप करेंगे गाइस प्रीफेच। और गाइस प्रीफेच दबाने के बाद फिर से कंट्रोल ए करेंगे और फिर से डिलीट कर देंगे सारे फाइल को। रिसाइकल बिन से भी हम इन सारे को डिलीट कर सकते हैं। सो रिसाइकल बिन में जाने के बाद इन सारे फाइल्स को हम लोग फिर से डिलीट कर देंगे। सो ये सारे फाइल्स हम लोग का परमानेंट डिलीट हो जाएगा यहाँ से। तो हम लोग इसे डिलीट कर देते हैं सबसे पहले। सो हम लोग का रिसाइकल बिन भी साफ़ हो चुका है और कुछ Temporary फाइल्स भी साफ़ हो चुके हैं। सो अब गाइस हम लोग जाएंगे अपने विंडोज़ बटन पे जाएंगे, उसके बाद हम लोग जाएंगे सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद हम लोग गाइस जाएंगे स्टोरेज वाले ऑप्शन पे और स्टोरेज वाले ऑप्शन के बाद हम लोग जाएंगे गाइस Temporary फाइल्स में। लोग देख सकते हैं यहाँ पे सी ड्राइव हम लोग का सिलेक्ट हुआ है और यहाँ से हम लोग जाएंगे अपने Temporary फाइल्स पे। सो गाइस हम लोग यहाँ से विंडोज़ अपडेट क्लीनअप को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद Windows upgrade log files, thumbnails, Microsoft Defender antivirus, delivery optimization files, direct shader cache, temporary internet files, Windows error reports and feedback diagnostics, इन सारे ऑप्शन को हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ से हम लोग रिमूव फाइल कर देंगे। तो आप सब यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं guys, some temporary files are needed by apps, below is a list of files you can remove now. पहले ही बोल दे रहे हैं कि आप लोग यहाँ पे कुछ नीचे फाइल्स दिए गए हैं, इन सारे को आप लोग डिलीट कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ से सब इन सारे Temporary फाइल्स को डिलीट कर देंगे। सो प्रोसेसिंग में कुछ टाइम लगेगा, सो वेट करते हैं इसका होने तक का।
उसके बाद हम लोग नेक्स्ट ऑप्शन में गाइस अपने फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कर लेंगे और वहाँ से हम लोग उसके बाद हम लोग अपने सी ड्राइव को सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद राइट क्लिक करेंगे उसके ऊपर। उसके बाद हम लोग यहाँ से प्रॉपर्टीज़ वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। सो गाइस प्रॉपर्टी वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ से हम लोग डिस्क क्लीनअप पे चले जाएंगे और गाइस हम लोग का डिस्क क्लीनअप ओपन हो चुका है। यहाँ से हम लोगों को जितने सारे गाइस ऑप्शन दिए गए इन सारों को हम लोग को सिलेक्ट कर लेना है और इन सारे को सिलेक्ट करने के बाद हम लोग को गाइस यहाँ से क्लीन अप सिस्टम फाइल पे क्लिक कर देना है। और यहाँ से हम लोग का जितना Temporary फाइल्स था वो सारे डिलीट हो चुका है। सो एक बार फिर से हम लोग चेक कर लेते हैं। सो आप सभी देख सकते हैं गाइस अभी two point eighty six M B का शो हो रहा है मैं, और इसके पहले one point fifty three M B का शो हो रहा था। तो ये हम लोग का सी ड्राइव का क्लीन हो चुका है। सो हम लोग इसके बाद डी ड्राइव का सेम वैसे क्लीन अप कर देंगे गाइस। सो हम लोग यहाँ से डी ड्राइव को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जाएंगे गाइस हम लोग प्रॉपर्टी वाला ऑप्शन पे, फिर से हम लोग डिस्क क्लीन अप पे चले जाएंगे। और डिस्क क्लीन अप पे जाने के बाद आप सभी देख सकते हैं इसमें कुछ है ही नहीं, तो इसको हम लोग छोड़ देते हैं, इसको माफ़ करते हैं तब तक। और उसके बाद फिर से प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, ई ड्राइव के लिए फिर से डिस्क क्लीन अप पे जाएंगे और यहाँ पर भी ज़ीरो बाइट्स हो रहा है, तो इसको भी हम लोग छोड़ देते हैं फ़िलहाल तक के लिए। आप लोग अपना क्रोम का डेटा को भी क्लियर कर ले, जिससे आप लोगों का जो पीसी है वो स्मूथ चलेगा। सो मैंने बाकी सारे फाइल्स को डिलीट कर दिया है, मैं क्रोम ओपन कर लेता हूँ। सो क्रोम के बाद एक और फाइल हम लोग को डिलीट करना है गाइस। सो सब तब तक हम लोग क्रोम को ओपन करते हैं। सो गाइस हम लोग का क्रोम ओपन हो चुका है। सो हम लोग यहाँ पे ऊपर की तरफ थ्री डॉट पे चले जाएंगे और यहाँ से हम लोग चले जाएंगे गाइस मोर टूल्स में। मोर टूल्स में जाने के बाद चले जाएंगे हम लोग क्लियर ब्राउजिंग डेटा वाले ऑप्शन पे। और गाइस उसके बाद हम लोग यहाँ से टाइम रेंज को ऑल टाइम सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम लोग क्लियर डेटा कर देंगे गाइस, जिससे हमारा जितना भी डेटा है सारे डिलीट हो जाएगा, जितना भी Cache वगैरह है वो सारे डिलीट हो जाएंगे। तो हम लोग इसको डिलीट कर देते हैं सबसे पहले। तो हम लोग का ब्राउजिंग डेटा क्लियर हो चुका है। और फाइनल स्टेप गाइस हम लोग अपने सी ड्राइव में चले जाएंगे और उसके बाद हम लोग जाएंगे विंडोज़ में और गाइस यहाँ से हम लोग चले जाएंगे सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन में। सो हम लोग नीचे आ जाते हैं। सो सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन में हम लोग चले जाएंगे सबसे पहले और उसके बाद गाइस हम लोग जाएंगे डाउनलोड वाले ऑप्शन में और गाइस हम लोग इन सारे फाइल्स को डिलीट कर देंगे। ये सारे फाइल्स भी Temporary फाइल्स है, तो हम लोग इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे।
सो गाइस इन सारे स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग अपना पीसी को कछुए से खरगोश बना सकते हैं। यस गाइस, सो आप लोग ज़रूर से ट्राई करें। और आप लोगों का पीसी अगर पहले से स्मूथ चल रहा है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye guys.